हे फ्रेंस वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब फोप करती हूँ आप सब अच्छे होंगे तो फ्रेंस आज मैं आपके सामने एक बहुत यूनिक नाश्ता लेके आई हूँ जो कि आप हर देन कभी भी अपने घर में बना सकते हैं और इसमें जो भी चीज इस्तमाल हु तो यहां मैंने दो आलू को पील ओफ कर लिया है उसके बाद मैंने इसमें बारी कटिवे प्यास डाले हैं थोड़ा सा लाल मिर्च पॉडर डाला है थोड़ा सा चाट मसाला डाला है और मेरे पास फ्रोजन पीस पचे हुए थे तो मैंने वो भी डाल दिया मतर अगर आपके बाद उसे हम मिला के अलग तरफ रख देंगे और यहां एक बरतन में मैंने तीन चम्मच बेसन का लिया है उसमें मैंने नमक डाल दिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग फ्रेंस नमक आलू में भी है तो इसलिए यहां पर देखकर ही डालिएगा उसके बाद लाल साइड में रख लेंगे और रोटी को जो है उसे हम लोग 4 पीसे में कट कर देंगे इस तरीके से आपको 4 पीसे में इसे कट कर देना है बस अब इसे मैं सीधा कर लूगी रोटी को और जो पतली परत होती है फ्रेंस उसी के उपर हम आलू का मिश्रेंड को लगाएंगे इसके बाद यह दिखी जो खुल रहा है उसको अंदर साइट में कर दीजेगा इससे आपका जो नाश्ता है वो खुलेगा नहीं तो बस अब यह हमारा रोटी तैयार है अब इसे हमें बेसन के गोल में डालना है तो बस एक और मैं आपको बना के दिखा दे रही हूं यह दिख कर देंगे दिखिए जो उपर खुल रहा है उसको अंदर करना है और उसको उपर से स्टेक कर देना है बस हमारा नाश्ता रेडी है फ्रेंस जादा आलू जो बाहर में निकले है उसको आप अपने हाथ से अजस्ट कर दीजेगा बस अब इसे हम लोग बेसन के गोल में डिप करेंगे तो यहां रोटियों को उठाकर एक एक करके बहुत ही साउधानी से आपको इसे उठाना है और उसमें डाल कर अच्छी तो बिलकुल ही घब रहेगा नहीं यह खुलता बिलकुल ही नहीं है थोड़ा बहुत इधर उधर होता है तो आप उसे अजस्ट कर सकते हैं तो से धीरे अलट पलट कर इसे दोनों तरफ से गोल्डेन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजे बस यह देखे हमारा जो नास्ता है वो बनके रेडी हो चुका है यह बहुत पसंद आता है बच्छों को भी बहुत पसंद आता है अगर आप अपने बच्छों को टिफिन में आप को नहीं समझ में आ रहा है कि आप क्या बना के दे तो आप इस तरीके से बची ही रोटियों के साथ में नाश्ता रेडी कर करके उनको दे सकते हैं तो बस इधर मैंने एक और बना कर रेडी कर लिया है और वो भी मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा बहुत इधर उधर होता या कोई भी आजाए फ्रेंस किसी को नहीं पता चलेगा कि आपने इसमें बची हुई रोटियों से इस नाश्ता को बनाया है कोई भी नहीं समझ पाएगा ये बहुत टेस्टी होता है परसनल एक्सपिरियंस के साथ बुरियो और बहुत ही क्रिस्पी भी होता है फ्रेंस तो आप लोग जरूर इसे अपने घर में बनाईएगा अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंस तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और भी अच्छे अच्छे वीडियो के लिए तो बस मिलते हैं आप से अगली को इस तरीके से बनाकर अपने फैमिली मेंबर्स को खुश कर सकते हैं तो आप लोग जरूर इस नास्ते को बनाईएगा मिलते हैं आप से अगले वीडियो में बाबाई